नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि अगर आप WhatsApp पर चैटिंग करते हैं तो वहां पे जो लिखने वाला कीबोर्ड आता है वो आपके फ़ोन में इंग्लिश आता है, तो इंग्लिश आपको पसंद नहीं है या इंग्लिश में आप भेजना नहीं चाहते, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके फ़ोन में जो है हिंदी लैंग्वेज का कीबोर्ड कैसे आएगा और किसी को आप जो है हिंदी में कुछ लिख कर कैसे चैट कर सकते हैं या उसके पास कुछ लिख कर भेज सकते हैं। तो आपको करना क्या है, सिंपली वीडियो को पूरा देखते रहना है, मैं स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है कि अपने WhatsApp को ओपन कर लेना है। WhatsApp को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है कि जिस व्यक्ति से आप चैटिंग करना चाहते हैं या किसी के पास मैसेज भेजना चाहते हैं उसके प्रोफाइल को आपको क्लिक करके इस तरह से ओपन कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने एक व्यक्ति के प्रोफाइल को ओपन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे कुछ लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, नीचे यहाँ मैसेज पर जो है जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है लिखने का, इस पर आपको क्लिक करना पड़ता है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन में इंग्लिश कीबोर्ड जो है ओपन हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ तो सारा कुछ इंग्लिश में टाइप हो रहा है। तो अब बात करते हैं कि जो है हिंदी में लिखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। उसके बाद आपको यहाँ पे जो बड़ा वाला बटन स्पेस का दिखाई दे रहा है, जिसको दबाने से स्पेस जो है वर्डों के बीच में लग जाता है, तो इसी को आपको थोड़ी देर इस तरह से दबाए रखना है। दबाए रखने के बाद दोस्तों इस तरह से मेरे सामने पेज आया है, इंग्लिश लैंग्वेज दिखाई दे रहा है और हिंदी का। तो अगर इस तरह से जो है ऑप्शन आपके फ़ोन में आता है तो यहाँ पर जो है आपको तो हिंदी पे क्लिक कर देना है, तो हिंदी कीवर्ड आ जाएगा। अब बात करते हैं कि जिनके फ़ोन में हिंदी का मतलब ऑप्शन नहीं आता है उनको क्या करना है। तो उनको जो है यहाँ पे नीचे लैंग्वेज सेटिंग पर क्लिक करना है। एक बात का ध्यान देना है, ऊपर अगर आपको ऑप्शन मिलता है मल्टी लैंग्वेज इनपुट का तो यहाँ पे इसे इनेबल रखना है, तभी एक से ज़्यादा लैंग्वेज को आप यहाँ जो है ऐड कर पाएंगे। तो यहाँ पे लैंग्वेज सेटिंग पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारी भाषाएं मिल जाती हैं, तो यहाँ पे आपको हिंदी भाषा को ढूंढ लेना है। हिंदी भाषा को जो है अगर नहीं टिक है तो यहाँ पे आपको इस तरीके से टिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो है तो मेरा ऑलरेडी पहले ही क्लिक था तो मैंने दूसरे पर क्लिक कर दिया है, तो जी दूसरा वाला मैं जो है अनटिक कर देता हूँ। तो हिंदी वाले को आप टिक करने के बाद आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको फिर से मैसेज वाले जहाँ पे आपको लिखने का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन में हिंदी का कीबोर्ड आ चुका है। तो दोस्तों अब जो कुछ भी मैं यहाँ पे लिखता हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ कि सारा कुछ जो है मेरे फ़ोन में इंग्लिश में टाइप हो रहा है। अब यहाँ पे लिखने के बाद भेजने के लिए इस पर आपको गोल वाले पर जो तीर का निशान है क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से सामने वाले के पास हिंदी में जो कुछ लिखेंगे आप आसानी से पहुँच जाएगा। अब बात करते हैं जैसे कि इंग्लिश में मुझे फिर से चेंज करना है तो यहाँ पर करना क्या है कि स्पेस वाले बटन पर फिर से दबाए रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिंदी इंग्लिश दोनों का ऑप्शन आता है। जब भी आपको जो है अपनी लैंग्वेज चेंज करना है यहाँ पर हिंदी इंग्लिश पर क्लिक करके आसानी से चेंज कर सकते हैं।